नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। अगर मैं चुनाव की तैयारियों की बात करूं, क्योंकि अब चुनावी सीजन शुरू हो गया है पूरी तरह से, और उस मौसम का जो बिल्कुल फील वाला एहसास होगा वो भी तय है कि अगले 10 या 12 दिन के बाद में, यानी कि 5 सितंबर से haryana में नामांकन शुरू हो जाएंगे। 1 अक्टूबर को haryana में मतदान होगा, यानी कि 5 सितंबर से लेकर के और 1 अक्टूबर तक ये जो 25 दिन होंगे ये केवल चुनाव के दिन होंगे, और जो उससे पहले के दिन हैं वो चुनावी तैयारियों के दिन हैं जो राजनीतिक दलों को मिले हैं। हालांकि पॉलिटिकल पार्टीज की चुनावी तैयारियों की बात तो पहले भी थी, लेकिन आप ये मान लें कि उन तैयारियों के बीच में जो तैयारियां चल रही थी राजनीतिक दलों की और चुनाव आयोग की, उन तैयारियों के बीच बाजी मार ली एक तरह से चुनाव आयोग ने। अब तमाम राजनीतिक दलों के लिए ये है, क्योंकि आज जो चुनाव डिक्लेयर हुआ तमाम प्रशासनिक गलियारे में, तमाम राजनीतिक गलियारे में इसको लेकर चर्चा है। कई लोग तो शॉकिंग हैं, लोगों को एहसास नहीं था कि आज चुनाव की डेट आ जाएंगी। मैं आपको बताऊं तो मैंने आज सोशल मीडिया पर, Facebook पर सुबह एक पोस्ट डाली जिसमें हमने लिखा कि आज जम्मू कश्मीर और haryana के विधानसभा के चुनाव का ऐलान होगा। मुझे लगभग दर्जनों लोगों के फोन आए जिन्होंने कहा कि देखो haryana का चुनाव तो मुश्किल है, haryana का चुनाव तो आज डिक्लेयर नहीं होगा। इवन कमेंट्स जो उसके अंदर Facebook पोस्ट पर आए उस पर भी लोगों ने कहा कि नहीं, आज केवल जम्मू कश्मीर का होगा। लेकिन 3 बजे जब घड़ी की सुई पहुंची 3 बजे पर और प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुई जो लगभग 20 मिनट चली, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर चुनाव आयोग ने ऐलान कर दिया haryana के अंदर चुनाव का। चुनावी नगाड़ा बज गया और इसके साथ ही आज से haryana में आचार संहिता लग गई। मैं जो आपको कह रहा हूं कि तैयारियों के अंदर जो तैयारियां थी चुनाव के लिए, चुनाव आयोग की तैयारियां अपनी हैं कि उनको चुनाव कराना है, वो चुनाव निष्पक्ष हो, वो चुनाव पूरी तरह से बेदाग हो, चुनाव पर किसी प्रकार की कोई बात ना आए, तमाम राजनीतिक दलों के साथ में सलाह मशवरा करके और चुनाव लड़वाया जाए, चुनाव करवाया जाए और जनता के बीच में रहे कि पूरी तरह निष्पक्ष चुनाव होने जा रहा है। अधिकारियों के पास में जो उनके दायित्व हैं, उनकी ड्यूटियां हैं, उनके कर्तव्य हैं, उनको सब कुछ पहले आगाह कर दिया जाए। ये चुनाव की तैयारियां हैं चुनाव आयोग की तरफ से जो होती हैं, क्योंकि जब आचार संहिता लग जाती है तो फिर सरकार खत्म हो जाती है और उसके बाद में सब कुछ चुनाव आयोग रह जाता है और चुनाव आयोग के साथ में काम करते हैं जिले के छोटे से लेकर बड़े कर्मचारी तक, जिले के छोटे से लेकर बड़े अधिकारी तक, सबकी जो जवाबदेही होती है वो चुनाव आयोग के लिए होती है। और मैं आपको बता रहा था कि चुनाव की तैयारियां, उन चुनाव की तैयारियों के तहत सरकार की तैयारियां चल रही थी। सरकार रोज नई घोषणाएं कर रही थी। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी रोज नई घोषणा कर रहे थे। आप इस बात का अंदाज लगाइए कि आज मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी का दोपहर को ही उन्होंने सुबह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और दोपहर को एक बयान आया कि haryana का चुनाव सही समय पर होगा, अपने पूरे टाइम पर होगा। और haryana का जो चुनाव अगर टाइम पर होता तो वो कम से कम 19-20 अक्टूबर से लेकर कर 25-30 अक्टूबर के बीच वो चुनाव होना चाहिए था। यानी कि लगभग 20 दिन का उसके अंदर मिनिमम जो गैप कम से कम रहा, 20 दिन पहले चुनाव होने जा रहा है। मैं आपको बता रहा हूं कि सरकार निरंतर घोषणाएं कर रही थी। सबसे प्रमुख घोषणा तो आप मान लें नायब सिंह सैनी की अभी हाल ही में थी, जिसमें कि कौशल विकास निगम के तहत आने वाले कर्मचारियों को पक्का करना, लगभग सवा लाख से ज्यादा जो कर्मचारी हैं, लेकिन हुजूर उसका गजट नोटिफिकेशन तक नहीं करा पाए। सरकार ने कहा था कि किसानों के लिए अलग घोषणाएं थी, सरकार की तरफ से अभी हाल ही में नौकरियां निकाली जा रही थी, सरकार की तरफ से ऐसे बहुत सारे ऐलान हुए जिनके लिए नोटिफिकेशन तक जारी नहीं हुआ। और जब नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ तो फिर वो काम होंगे कैसे पूरे। मैं आपको बताता चलूं कि राजनीति के अंदर रेवड़ियों का जो जिक्र किया था कभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कि रेवड़ी बांटते हैं विपक्षी दल, तो रेवड़ियों का यानी कि सौगातों का यानी कि उपहारों का या फिर फायदा मिले जिससे जनता को, वो बड़े मायने रखता है और तमाम राजनीतिक दल उसे किया करते हैं। और मैं अगर कहूं तो कुछ यही तैयारी मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की थी। जिस प्रकार से वो रोज नई घोषणाएं कर रहे थे, वो ऐसी कोई रेवड़ी विपक्ष के पास नहीं छोड़ना चाह रहे थे जिसका कि उसे चुनाव में फायदा मिले। लेकिन रेवड़ियां बनाई, रेवड़ियां बांटने की कोशिश की, रेवड़ियां बांटने की प्लानिंग थी, लेकिन योजना ये नहीं थी कि इनको फलीभूत कैसे साथ साथ कर दिया जाए। और कारण अधूरी तैयारियों के बीच घोषणाएं हो रही थी और उनका ना तो उनके लिए कोई अधिसूचना जारी हो पाएगी, ना वो घोषणाएं योजनाएं अमल में आ पाएंगी, और जिनके लिए नोटिफिकेशन ही नहीं होगा तो फिर आखिर कैसे वो अगली सरकार, चाहे वो भाजपा की सरकार हो, चाहे किसी और पार्टी की सरकार हो, चाहे वो कांग्रेस की सरकार हो, अगली सरकार के लिए क्योंकि कोई भी बाउंडेशन नहीं होगी, क्योंकि कोई उसकी अधिसूचना जारी नहीं हुई है। इस लिहाज से ये जो घोषणाएं थी, इसलिए मैंने कहा कि राजनीतिक दलों की आधी अधूरी तैयारियों के बीच चुनाव आयोग ने अपनी तैयारी पूरी की और पेपर दे डाला और ऐलान कर दिया चुनाव की तारीखों का कि भाई आपकी आप, अब आपकी परीक्षा शुरू। अगर मैं अगली पार्टी की बात करूं तो कांग्रेस पार्टी, दोनों नेता उनके जो भावी मुख्यमंत्री हैं अपने आप में, वो दोनों नेता लगातार लगे हैं यात्राएं निकालने में। अभी तक भी कांग्रेस के बीच ये मंथन नहीं हो पाया कि कैसे कैसे फैसला हो, कैसे सीटों का किस प्रकार से बंटवारा हो, कौन से नेता के हिस्से में कौन सी सीट जाए, कौन से कैंडिडेट हों, ये तमाम बातें थी।
घोषणा पत्र क्या हो, उसकी योजनाएं बनाई जाएं लोगों के बीच मिलकर के। लेकिन अभी कांग्रेस उस सब पर प्लानिंग कर ही रही होगी। अभी तो बड़ा कौन, यही बात चल रही थी कांग्रेस में, मैं बड़ा कि वो बड़ा, यानी कि शैलजा जी बड़ी या दीपेंद्र हुड्डा, भूपेंद्र हुड्डा, उदय भान जी वो बड़े। अभी ये सब कुछ तय भी नहीं हुआ कि यहाँ चुनाव आयोग ने चुनावी नगाड़ा बजा दिया। अभी तो haryana के अंदर आप कहें तो एक अभय सिंह चौटाला ने जरूर एक चीज बाजी मार ली कि उनका चुनावी गठबंधन हो गया और चुनावी गठबंधन में ये भी तय हो गया कि भाई सैंतीस सीटों पर लड़ेगी बहुजन समाज पार्टी और तिरपन सीटों पर लड़ेंगे अभय सिंह चौटाला। लेकिन वहां भी अभी सीटों का बंटवारा बंटवारा नहीं हुआ कि कौन कौन सी सीटों पर लड़ेगा। जननायक जनता पार्टी वाले जो दुष्यंत चौटाला जी जो किंग मेकर बन गए थे पिछली बार, अब वो भी ढूंढ रहे हैं कि कौन सा रास्ता बने जिससे कम से कम किंग मेकर ना बने तो कुछ तो मेकर रह जाएं वो भी। यानी कि तमाम राजनीतिक दल अपनी तैयारियों में हैं। इधर चुनाव आयोग ने शतरंज की बिसात पर अपनी बाजी चल दी। अब बात दोस्तों ये आ जाती है कि जब चुनाव का ऐलान हो गया, चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया, इलेक्शन नोटिफिकेशन कब आएगा पता चल गया कि पाँच तारीख से इलेक्शन नोटिफिकेशन हो जाएगा और पाँच तारीख से ही haryana के अंदर चुनाव शुरू हो जाएगा, पाँच तारीख से नॉमिनेशन शुरू हो जाएंगे। अब सरकार की जो योजनाएं थी, सरकार की जो घोषणाएं थी, इवन आप देखें तो कल कैबिनेट की मीटिंग होनी थी सत्ताईस तारीख, सत्रह तारीख को, सत्रह अगस्त को, लेकिन उससे पहले चुनाव डिक्लेयर हो गया, उसके अंदर कुछ प्लानिंग होगी। इससे पहले आनंद फानंद में मुख्यमंत्री की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। सरकार ने कुछ सोचा होगा कि कुछ अधिकारियों को यहाँ से वहाँ करना है, लेकिन एक छोटी सी लिस्ट आप आई आईपीएस की, जिसके अंदर फरीदाबाद के CP commissioner of police mister Rakesh Arya को आईजी भेज दिया गया, आईजी लॉ एंड ऑर्डर पर। यानी कि ये बहुत सारी बातें थी जिन पर काम होना था, जिन पर राजनीतिक दल तैयारियों में थे, लेकिन उन तैयारियों में बाजी मार गया चुनाव आयोग। अब चुनाव आयोग की तरफ से चुनावी तारीखों का ऐलान हो चुका है। एक तारीख को, एक अक्टूबर को haryana में मतदान होगा और चार अक्टूबर को मतों की गिनती होगी। चार अक्टूबर दोपहर ढलते ढलते haryana में किसकी सरकार ये तय हो जाएगा। अब बड़ी बात वही आ जाएगी कि इन चुनावी तैयारियों को अब धार कैसे दिया जाएगा। अभी तो राजनीतिक दल अपने सर्वे करा रहे हैं, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के सर्वे की जो कंडीशन है अभी तो वो आप ये लगाइए, कईयों की तो प्राइमरी दौर पर भी है, तो कब वो सर्वे पूरे होंगे, फिर कब कैंडिडेट्स का ऐलान होगा, कब चुनाव मैदान में दिग्गज महारथी उतरेंगे, कब वो चुनाव मैदान में चुनाव लड़ने जाएंगे, ये तमाम बहुत सारी बातें हैं। और अगर मैं कहूं तो राजनीतिक दल, चाहे वो भाजपा हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो अन्य राजनीतिक पार्टियां हैं, उन सभी के लिए वो भले ही खूब कहते रहें कि हम तो हर वक्त चुनाव के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन चुनाव आयोग ने उनके सामने गुगली डाल दी है जिस पर अब बैटिंग करनी है राजनीतिक दलों ने।
वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है कि इन चुनावी तैयारियों में कौन सा राजनीतिक दल ज़्यादा बाजी मारेगा? haryana के अंदर जो अब खेल शुरू होंगे, नेताओं के आने जाने के, बड़े नेताओं के, राजनीतिक दलों के गठबंधन के, नेताओं के गठजोड़ के, इनके अंदर आपको क्या लगता है कि haryana के अंदर कौन सी नई संभावनाएं बन सकती हैं? और आपको क्या लगता है कि haryana के अंदर जो अब चुनाव होना है उस चुनाव में कौन सी पार्टी बाजी मार सकती है, कौन सा गठबंधन आगे रह सकता है, किसकी सरकार बन सकती है और कौन असरदार हो सकते हैं? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।